नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप पेपर वाइज और टॉपिक वाइज एडिटोरियल के आर्टिकल्स की वीडियोस को देख सकते हो प्लेलिस्ट में जाके। डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन कोर्सेज के बारे में। आप video dot only I S dot in पर जाके, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ये सारे कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हो। Political science course, current affair test series, mains booster programme. और अगर आपको कोई डाउट हो इन कोर्सेज से संबंधित तो आप अपना डाउट सेंड कर सकते हो only I S sales at the rate Gmail dot com पर। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट आर्टिकल हेल्थ से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? बिहार में ए ई एस यानी एक्यूट इंसेफेलाइटिस सिंड्रोम की वजह से एक सौ चौवन बच्चों की डेथ हो गई। बिहार की स्टेट मशीनरी इस हेल्थ क्राइसिस को रोकने में पूरी तरह से नाकाम साबित हुई। देखो, दो प्रकार की संभावनाएं व्यक्त की जा रही हैं कि ए ई एस यानी एक्यूट इंसेफेलाइटिस सिंड्रोम बच्चों को क्यों हुआ। एक संभावना ये व्यक्त की जा रही है, वो बच्चे जो मालन्यूट्रिशन का शिकार थे, उन्होंने दिन में लीची खाई और रात को वो खाली पेट सो गए, यानी बिना खाना खाए सो गए, इस वजह से उनको एक्यूट इंसेफेलाइटिस सिंड्रोम हुआ। दूसरी संभावना ये भी व्यक्त की जा रही है कि ऑनगोइंग हीट वेव भी एक वजह है बच्चों में एक्यूट इंसेफेलाइटिस सिंड्रोम की। क्वेश्चन देखो ये उठता है कि कैसे इन हेल्थ क्राइसिस को प्रिवेंट किया जा सकता था। देखो, आर्टिकल में ये कहा जाता है कि एक सौ चौवन बच्चों की जो डेथ हुई है, इसे प्रिवेंट भी किया जा सकता था और आसानी से ट्रीट भी किया जा सकता था। क्योंकि देखो, अगर कोई बच्चा एक्यूट इंसेफेलाइटिस सिंड्रोम से पीड़ित हुआ है और दो से चार घंटों के अंदर अंदर मेडिकल ट्रीटमेंट दी जाती है उस बच्चे को, तो चांसेस ज़्यादा है उस बच्चे का इलाज हो जाएगा, वो बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अब हम दोनों वर्ड्स पे फोकस करें, प्रिवेंट कैसे किया जा सकता था बिहार में इमर्ज हुए इन हेल्थ क्राइसिस को। देखो, जैसा हमने पहले डिस्कस किया, ज़्यादातर वो बच्चे जिनकी डेथ हुई है एक्यूट इंसेफेलाइटिस सिंड्रोम की वजह से, वो बच्चे मालन्यूट्रिशन का शिकार थे। अगर पोषण अभियान का इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन हुआ होता इस रीजन में, या फिर देखो सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन के और भी प्रोग्राम हैं, जैसे जो आंगनवाड़ी सेंटर्स होते हैं, यहाँ पे प्री स्कूल चिल्ड्रन को हॉट कुक्ड मील दी जाती है और होम राशन भी दिया जाता है मदर्स के लिए। इसके अलावा प्रोविजन ये भी है, इन सेंटर्स से ग्लूकोज और ओ आर एस के पैकेट्स भी डिस्ट्रीब्यूट किया जाए रिस्क हाउस होल्ड्स में। ये सब चीज़ें देखो जरूरी थी, इन सब का इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन जरूरी था, लेकिन बिहार में ये सब चीज़ें इफेक्टिवली इंप्लीमेंट नहीं हो रही थी, खास करके मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में। अगर ये सब चीज़ें इफेक्टिवली इंप्लीमेंट हो रही होती तो बच्चे मालन्यूट्रिशन का शिकार होते नहीं, और मालन्यूट्रिशन का शिकार होते नहीं तो एक्यूट इंसेफेलाइटिस सिंड्रोम का जो असर हुआ है वो होता नहीं।
अब बात करें दूसरे पॉइंट की, कैसे ये सारे जो केसेस थे जिन बच्चों की डेथ हुई ये ट्रीटेबल थे। देखो जैसा हमने पहले डिस्कस किया, अगर एक्यूट इंसेफ्लाइटिस सिंड्रोम से पीड़ित बच्चों का दो से चार घंटों के अंदर इलाज हो जाता है तो उनकी जान बच जाती है। तो जैसे ही मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में कुछ साइंस मिले थे कि हाँ बच्चों को एक्यूट इंसेफ्लाइटिस सिंड्रोम हो रहा है, तो उसी समय सरकार को अर्जेंट एक्शन लेना चाहिए था, एक मजबूत हेल्थ एजुकेशन ड्राइव चलानी चाहिए थी, यानी जागरूकता का अभियान चलाना चाहिए था। हेल्थ केयर सेंटर्स जो कि जहां पर हेल्थ केयर वर्कर्स और पेशेंट्स के बीच पहला कम्युनिकेशन होता है, इन प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स को स्ट्रेंथन करना चाहिए था। एसेंशियल सप्लाईज यहाँ पर भेजनी चाहिए थी। पेरिफेरल हेल्थ वर्कर्स जैसे आशा वर्कर्स का और ज़्यादा डिप्लॉयमेंट होना चाहिए था इफेक्टिवली। एम्बुलेंस सर्विसेज को फैसिलिटेट कराना चाहिए था ताकि जल्द से जल्द एक्यूट इंसेफ्लाइटिस सिंड्रोम से पीड़ित बच्चों की पहचान की जा सके और उन्हें ट्रीटमेंट दी जा सके। अभी तो देखो प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स में डॉक्टर्स की जो वैकेंसी बहुत ज़्यादा खाली होती है उसे भी जल्द से जल्द फिल करना चाहिए था, लेकिन क्या ऐसा हुआ? नहीं हुआ। तो इसीलिए राइटर कहते हैं जो हेल्थ क्राइसिस इमर्ज हुए मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में बिहार के, वो देखो प्रिवेंटेबल भी थे और ट्रीटेबल भी थे। बिहार में स्पेसिफिकली अगर हम हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, देखो आमतौर पे स्टैंडर्ड ये है तीस हजार लोगों के लिए एक प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर होना चाहिए, लेकिन बिहार में फिलहाल एक लाख लोगों के लिए सिर्फ एक प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर है। जब देखो एक प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर इतने ज़्यादा लोगों को कैटर कर रहा है तो कम से कम उस प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर में दो डॉक्टर होने चाहिए ना, लेकिन ऐसा नहीं है। मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में एक सौ तीन प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स हैं, आइडियली होने चाहिए एक सौ तिहत्तर, और अट्ठानवे प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स ऐसे हैं मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में जहां पर बेसिक सर्विसेज भी नहीं है, बेसिक रिक्वायरमेंट्स भी फुलफिल नहीं होती हैं। बिहार देखो one of most populous state है इंडिया का। दो हज़ार अठारह में यहाँ पर डॉक्टर पॉपुलेशन रेशो थी one is to seventeen thousand six eighty five, यानी एक डॉक्टर ऑलमोस्ट सत्रह हज़ार छः सौ पचासी लोगों को कैटर करता है। नेशनल एवरेज से ये देखो ऑलमोस्ट साठ परसेंट ज़्यादा है और देश की दो percent M B B S seats जो हैं वो बिहार में हैं। तो आप इन फैक्ट्स की सहायता से बिहार में हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर का अंदाज़ा लगा सकते हो। कुछ और भी डेटा है लेकिन बिहार स्पेसिफिक है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जैसे कहा जाता है आशा वर्कर्स की भी बहुत कमी है बिहार में, मालन्यूट्रिशन की समस्या बहुत ज़्यादा है, हॉट कुक्ड मील और टेक होम राशन का जो प्रोविज़न है आंगनवाड़ी सेंटर से उसे इफेक्टिवली इंप्लीमेंट नहीं किया जाता, पैसा चोरी हो जाता है। और जितने दिन ये राशन मिलना चाहिए, मान लीजिए सौ दिन मिलना चाहिए तो कम से कम पचास के आसपास दिन ये राशन सर्व किया जाता है, आधे दिन तो सर्व ही नहीं किया जाता, लेकिन प्रोविजन है। अब आगे का पॉइंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। देखो आमतौर पे प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स जो हमारे देश में है ना, वो भी अंडर यूटिलाइज्ड रहते हैं। वो अपने फुल पोटेंशियल का यूज नहीं कर पाते लोगों को कैटर करने में, लोगों को हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड करने में। जो ये प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स होते हैं वो कुछ ही सर्विसेज पे ज़्यादा फोकस करते हैं, जैसे फैमिली प्लानिंग, इम्यूनाइजेशन यानी टीकाकरण। तो आमतौर पर लोगों की धारणा ये बन जाती है कि अगर कोई घर में पर्सन बीमार हुआ है तो प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर में तो जाना ही नहीं, प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर तो फैमिली प्लानिंग के लिए है, प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर तो सिर्फ इम्यूनाइजेशन के लिए है। लेकिन वो भूल जाते हैं प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर सभी प्रकार की सर्विसेज देता है। समझ रहे हो? मतलब प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स जो सर्विसेज देता है ना, उनके बारे में लोगों को पता ही नहीं होता। लोग क्या करते हैं, गांव में सीधा जाते हैं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में या फिर बड़े सरकारी हॉस्पिटल में, क्योंकि उनको लगता है यही पहला सरकारी हॉस्पिटल है जहां पे इलाज संभव है। जबकि देखो, primary health care centre first link होता है हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स के बीच और पेशेंट्स के बीच। लेकिन वही बात, कुछ ही सर्विसेज पे ज़्यादा फोकस किया जाता है। जनता को यूं लगता है कि ये सेंटर तो सिर्फ फैमिली प्लानिंग से संबंधित है, यहाँ पे थोड़ी ना इलाज होगा। तो मजबूरी में उनको बड़े डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में, सरकारी जो हॉस्पिटल है वहां पे जाना पड़ता है या फिर किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में जाना पड़ता है। बहुत सारा टाइम जो है वो लॉस हो जाता है। अब देखो, एक्यूट इंसेफ्लाइटिस सिंड्रोम से पीड़ित जो बच्चे थे उनका इलाज अगर दो से चार घंटों के बीच होता तो ट्रीटमेंट सक्सेसफुल हो सकती थी। देखो, आपने एक बात जरूर नोटिस की होगी, मीडिया में जो कुछ चल रहा है कि बिहार में बच्चों की डेथ हो गई, एक ही हॉस्पिटल पे फोकस किया जा रहा है। मुजफ्फरपुर में एक हॉस्पिटल है, Shri Krishna medical college and hospital. कहा जा रहा है यहाँ पे बेड्स की संख्या क्यों नहीं बढ़ा दी जाती, यहाँ पे डॉक्टर्स को और ज़्यादा डिप्लॉय क्यों नहीं कर दिया जाता। ठीक है, बेड की संख्या भी इंक्रीज हो जाएगी और डॉक्टर्स भी और ज़्यादा डिप्लॉय हो जाएंगे, लेकिन मीडिया इस बात पर ध्यान नहीं दे रही है कि भैया प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स को और ज़्यादा स्ट्रेंथन किया जाता तो वो माँ बाप जिनके बच्चे एक्यूट इंसेफ्लाइटिस सिंड्रोम से पीड़ित हुए हैं वो क्यों इस हॉस्पिटल में लेके आते, वो तो गांव में ही अपने बच्चों का इलाज करवा लेते ना। तो सरकार की सबसे बड़ी कमी तो ये है कि प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स का जो पोटेंशियल है उसे यूटिलाइज नहीं किया जा रहा है। खस्ता हालत में होते हैं प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स। जितना पैसा सरकार खर्च करती है बड़े हॉस्पिटल्स के बेड्स को इंक्रीज करने पर, उतना ही पैसा अगर सरकार खर्च कर देना प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स पर या फिर कम्युनिटी हेल्थ केयर सेंटर्स पर, तो आवश्यकता पड़े ही ना पेशेंट्स को बड़े हॉस्पिटल्स में जाने की। लास्ट में राइटर कुछ सजेशंस भी देते हैं, जैसे और ज़्यादा प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स और सब हेल्थ सेंटर्स इस्टेब्लिश किए जाएं और ऑलरेडी जो प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स और सब हेल्थ सेंटर्स हैं उनको स्ट्रेंथन किया जाए। आशा वर्कर्स का जो कैडर है उसे स्केल अप किया जाए। न्यूट्रिशन के जो प्रोग्राम्स चलाए जा रहे हैं उनकी स्किल मॉनिटरिंग होनी चाहिए ताकि इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन हो उन न्यूट्रिशन प्रोग्राम्स का। डॉक्टर्स का और मेडिकल कॉलेजेस का जो माल डिस्ट्रीब्यूशन है अर्बन एरियाज में ज़्यादा है, रूरल एरियाज में कम है, या फिर कई सिटीज़ में ज़्यादा हैं कई सिटीज़ में कम है, ये माल डिस्ट्रीब्यूशन खत्म होना चाहिए।
और उसके बाद प्राइमरी हेल्थ केयर सिस्टम को आप इतना मजबूत बना लो ताकि फ्यूचर में इस प्रकार के क्राइसिस हों तो primary health care centres centres खुद से ही इन हेल्थ क्राइसिस से निपट सकें। सबसे लास्ट में हमें हमारी टेक्निकल कैपेसिटी को भी इन्हेंस करने की आवश्यकता है। देखो, अभी तक हम ठीक से ये भी नहीं बता सके हैं कि बच्चों को जो एक्यूट इंसेफ्लाइटिस सिंड्रोम हुआ वो किस वजह से हुआ, हीट वेव की वजह से हुआ या फिर लीची खाने की वजह से हुआ। तो हमें हमारी टेक्निकल कैपेसिटी और ज़्यादा इंक्रीज़ करने की आवश्यकता है ताकि हम जो रीजंस हैं जिसकी वजह से बच्चों को ये सारे जो बुखार होते हैं उनका उसी समय पता लगा सकें और उसी हिसाब से आवश्यक कदम उठा सकें। लास्ट में एक बात ये बोली जाती है कि देखो, पिछले दो तीन दशकों में, दो तीन डेकेड्स में हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर में जो हमारी अप्रोच है वो हॉस्पिटल सेंट्रिक रही है, ज़्यादा से ज़्यादा हॉस्पिटल्स ओपन करना। तो लोगों का जो विश्वास है वो हॉस्पिटल्स में ज़्यादा हो गया है, लोगों का विश्वास उठ गया है प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर से और कम्युनिटी हेल्थ केयर सेंटर से। तो इतना ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जाए प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स का कि लोगों का जो विश्वास है वो फिर से जागृत हो प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स में। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। तो इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.